चलो, अल्डिहाइड्स बनाने का दूसरा तरीका है बच्चों स्टीफन रिडक्शन। अच्छा, स्टीफन रिडक्शन को हमने ब्रैकेट में लिखा हुआ है सेलेक्टिव रिडक्शन। अब पहले मैं आपको स्टीफन रिडक्शन बता दूँ क्या होता है। बेटा जैसे रोजनमंड में रिएक्टेंट कौन था? Acid chloride. हेलो हेलो, बोलना पड़ेगा भाई मेरे।
Yes sir.
अच्छा, रोजनमंड में सर कैटलिस्ट था एसिड क्लोराइड, या, सॉरी रिएक्टेंट था एसिड क्लोराइड, यहाँ पे रिएक्टेंट है अल्का, अल्केन नाइट्राइल या अल्केन साइनाइड, क्योंकि ट्रिपल बॉन्डेड एन को हम नाइट्राइल भी कहते हैं और ट्रिपल बॉन्डेड एन को हम साइनाइड भी कहते हैं। एक सेकंड रुकिएगा, बात नहीं फिर से सुन लो, ठीक है। तो जो अल्केन नाइट्राइल है ना बेटा, C triple triple bonded N को हम नाइट्राइल कहते हैं और सी के साथ ट्रिपल बॉन्ड एन को हम साइनाइड कहते हैं, ठीक है। तो alkane nitrile is the reactant और इसके साथ रिएक्शन होता है S N C L two plus H C L का। अच्छा, ये करता क्या है? S N C L two plus H C L partial reduction कराता है, मतलब पार्शियली हाइड्रोजन जोड़ देता है। पार्शियली मतलब सर कायदे से पाई को सिग्मा बनने के लिए तो दोनों पाई टूटने चाहिए, दोनों पाई नहीं एक पाई टूटता है, इसलिए पार्शियल रिडक्शन कह रहे हैं। जैसे कि रोजनमंड में भी पार्शियल होता था, पार्शियल होके यहाँ एक एच और एक एच, एक पाई टूट जाता है, ये बन जाता है, ये इंटरमीडिएट को हम कहते हैं आई मीन। इस इंटरमीडिएट का हम फर्दर हाइड्रोलिसिस कराते हैं H two slash H plus में। तो हमको यहाँ पे मैं पोलैरिटी दिखा रहा हूँ कि कार्बन में डेल्टा पॉजिटिविटी, ये डेल्टा नेगेटिविटी, तो पानी का एच प्लस माइनस के पास जाएगा और ओ एच माइनस प्लस के पास जाएगा। कब तक जाएगा? जब तक सब कुछ पूरा का पूरा पाई ना टूट जाए। क्यों? पानी घुसता है तो पूरा ही घुसता है। हेलो, थोड़ा सा छेद से पानी अगर ज़्यादा है आना चालू करे तो पूरा अंदर सब कुछ बहा देगा। आइए देखते हैं कैसे बाहर आए। तो ये दोनों पाई, दो, दोनों पाई टूट गया, इसको दो एच मिल गया, इसको दो ओ एच मिल गया, एक कार्बन में दो एच अनस्टेबल, इसने अल्डिहाइड का रूप ले लिया। लो, सबको बोलना पड़ेगा, ठीक है।
Yes sir.
अमोनिया गैस रिलीज हो गई। मैं थोड़ा सा आगे तेज बढ़ रहा हूँ, ऊपर की इंग्लिश नहीं पढ़ रहा क्योंकि मैं समझा चुका हूँ, ये याद भी मुझे भी आ गया है। अच्छा नेक्स्ट, इसमें बच्चों ये जो पहला पॉइंट, इसको आप लोग पूरी जो इंग्लिश है भले आप लोग ऐसे ही लिख लेना, ये पूरी चीज़ इसको जैसे नोट्स है वैसे ही लिख लेना, वन टू थ्री फोर यहाँ मैं नहीं करा रहा, जैसे इस बच्चे ने लिखा है वैसे ही लिख रहे हैं हम, ठीक है। चलो, तो ये हमने लिख लिया। फिर नोट डाला हुआ है, नोट क्या है? नोट है कि it does not reduce multiple bond. कहने का अर्थ ये है कि अगर आप रोजनमंड को देखो तो वो मल्टीपल बॉन्ड को भी रिड्यूस करता था।
हेलो, रोजेनमंड जो है वो अल्काइन को बनाता था सिस अल्कीन। हेलो, याद है?
Yes sir.
अच्छा, लेकिन वहाँ पे मैंने जेई डलवाला है तो यहाँ पे भी आप जेई डाल सकते हो। क्या कि ये मल्टीपल को छूता ही नहीं है, और मल्टीपल को कौन नहीं छूता था? डाइबल एच। हेलो हेलो,
Yes sir.
अच्छा, एक और यहाँ पे आपको बात बता दे रहा हूँ मैं, क्या कि कभी भी अल्केन नाइट्राइल हो, आपको इंटरमीडिएट दिखाने की बोर्ड लेवल में जरूरत नहीं है। कैसे करेंगे सर फिर हम? बेटा लिखेंगे रोमन नंबर वन रिएजेंट, और जो भी बनेगा उससे वो रिएक्ट करेगा Roman number two H two O slash H, बस सीधा एंड प्रोडक्ट लिखा। यहाँ पे आप एग्जाम्पल के टर्म में देख लो, डबल बॉन्ड को नहीं छुआ, सी ट्रिपल बॉन्ड एन को मैंने सी एच ओ में बदल दिया, मतलब नाइट्राइल को अल्डिहाइड बना दिया। हेलो, बोलना पड़ेगा बच्चों, दिक्कत?
No sir.
ठीक है। तो, अ, बच्चों, अच्छा आप लोग बस एक काम ये करते रहो, अ, जो जो पेजेस है ना उन पेजेस में जेई वाले टॉपिक को आप मतलब आप लोग एक कॉपी में बस लिख दीजिए जेई, और बाकी सब BOARDS है, जो जो जेई है वो वो मैं वो वो हेडिंग डाल दो, हेडिंग मतलब पॉइंट क्रमांक डाल दो। जैसे नोट वन को जेई मत डालना बेटा, नोट वन लिखना आप लोग, है ना, लिखना नोट टू भी, पर नोट टू में जेई डाल देना। हेलो, तो एक कॉपी में लिख लो, एक, एक ऐसे रफ कॉपी में लिख लो जेई। हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
ऐसे मतलब डाल दो ऐसे जेई कि आप जब नोट्स बनाओगे तो आपको याद नहीं रहेगा ना, तो ऐसे कॉपी के ऊपर लिख लो पहले जेई और फिर लिखो पेज वन। पेज वन में जेई क्या है, केवल नोट टू है। फिर ऐसे करना पेज टू, समझ गए? अरे भूल जाओगे ना वरना।
हाँ सर।
हालाँकि रिकॉर्डिंग आपके पास है, पर मैं आप पे भरोसा नहीं करता ना कि हर बच्चा रिकॉर्डिंग ईमानदारी से फिर देखेगा। मैं प-, आपकी बेईमानी और आलस को पूरा कंसिडर करते हुए आपको शॉर्टकट भी देता चल रहा हूँ। ठीक है,
हाँ सर।
चलो ठीक है। अच्छा, किसी ने ये नहीं कहा कि नहीं सर देखेंगे, चलो कोई बात नहीं।
सर देखते हैं।
हाँ नहीं मतलब हाँ, फिर अच्छी एक, एक अच्छ-, ईमानदार बच्चा है। नोट टू, नोट टू में मैंने वही बात की हुई थी, मैं फिर से अभी सिर्फ, सिर्फ हिंदी बोल दे रहा हूँ, मैं इंग्लिश नहीं पढ़ रहा क्योंकि मैं समझा भी चुका हूँ, लिखा भी चुका हूँ, फिर भी फटाफट हिंदी बोल दे रहा हूँ। हिंदी ये है बेटा कि हम यहाँ पे S N C L two क्यों यूज़ करते हैं। अगर हम यहाँ पे एस एन और एच सी एल यूज़ कर लेते तो बेटा एस एन ना बहुत शक्ति से, बहुत इच्छा से बनना चाहता है S N C L two, और मेटल प्लस एसिड अगर सॉल्ट बनाएगा तो भारी मात्रा में हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। लो,
Yes sir.
भारी मात्रा में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी बेटा तो पूरा का पूरा पाई बॉन्ड जो है ना वो पूरा का पूरा सैचुरेट हो जाएगा, मतलब दो दो हाइड्रोजन जुड़ जाएँगे। हेलो,
Yes sir.
दो दो हाइड्रोजन जुड़ गए तो सर आईमीन बनेगा ही नहीं, और आईमीन बना था तब ना हाइड्रोलिसिस हो पाया था। सर सिग्मा बॉन्ड थोड़ी टूटेगा, तो ये एक्चुअली अमीन बन के रुक जाएगा। हमको क्या कराना है, हमको पार्शियल रिडक्शन कराना है, मतलब हमको हाइड्रोजन चाहिए। रोजनमंड में हमने जहर दे दिया था, यहाँ पे हम जहर नहीं दे रहे, लेकिन हम हाइड्रोजन की सप्लाई ही घटा दे रहे हैं। वो कैसे कर सकते हैं? वो करने का तरीका हमारी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक ने क्या सिखा दिया? इनऑर्गेनिक ने ये सिखा दिया कि अगर तुम S N C L two और एच सी एल यूज करोगे तो अभी भी मेटल थोड़ा बहुत प्लस टू से प्लस फोर में जाएगा, क्योंकि एसिड स्ट्रांग है, जबरदस्ती क्लोरीन, भाई ये तो स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट है, पूरा पूरा टूटेगा और जबरदस्ती थोड़ा सा क्लोरीन दे देगा, S N C L four बना देगा और थोड़ा सा हाइड्रोजन गैस क्रिएट करेगा। थोड़ा थोड़ा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये रिएक्शन फॉरवर्ड जाना नहीं चाहेगा। क्यों नहीं चाहेगा? क्योंकि टिन को प्लस टू से प्लस फोर में आना बिल्कुल भी पसंद
नहीं है।
क्यों नहीं है? इनर्ट पेयर इफेक्ट कहता है कि पी ब्लॉक के नीचे वालों के लिए group oxidation state minus two stable है। ये कार्बन फैमिली का है, इसके लिए प्लस टू ज्यादा स्टेबल है। ये कहेगा मुझे प्लस टू में रहना अच्छा। हेलो,
Yes sir.
इस, इसलिए अब बहुत थोड़ा सा आगे जाएगा तो बहुत पार्शियल रिडक्शन होगा, तो I mean पे रुक जाएगा। This is the function of S N C L two. JEE में आपको पूछा जा सकता है कि अगर सीधा तो नोट टू को जेई डाल देना है, और नोट टू जो भी अगले पन्ने में वो भी। अगर आप सीधा, यहाँ पे लिखा भी है, नोट टू में ही लिखा हुआ है कि अगर आप सीधा अल्काइन नाइट्राइल का एस एन और एच सी एल से रिएक्शन करा लेंगे तो क्या होगा? वन डिग्री अमीन क्या बनेगा?
One degree amine.
Change भी कर दो, जहाँ करेक्शन जिस पन्ने में लिख रहे हो ना उसमें पेज वन में आपने जेई तो डाल दिया है, पेज वन में ये भी लिख दो वन डिग्री अमीन, हालाँकि फिर रिकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। हेलो, ये I mean गलत है, ये वन डिग्री अमीन है। हेलो,
Yes sir.
ठीक है।
Yes yes sir.
हालाँकि अमीन्स हमारा चैप्टर है, हम यहाँ बात, ये बात को फिर से देखेंगे, पर भी मैं आपसे एक बात कॉमन सेंस में फिर करना चाह रहा हूँ। अमीन की डिग्री बेटा एल्कोहल और अल्केन जैसे, अल्काइल हैलाइड जैसे नहीं होती। जैसे अल्काइल हैलाइड की डिग्री या अल्कोहल की डिग्री कैसे देखी जाती थी, उस कार्बन से वो कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, ये वाला। क्यों? क्योंकि इनके पास मल्टीपल बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी होती नहीं है। बेटा अमीन के केस में ऐसा नहीं है। अमीन्स यानी कि नाइट्रोजन के केस में अगर नाइट्रोजन खुद एक कार्बन से जुड़ा है तो वन डिग्री, नाइट्रोजन खुद दो कार्बन से जुड़ा है तो टू डिग्री, नाइट्रोजन खुद तीन कार्बन जुड़ा है तो थ्री डिग्री। ये कार्बन कैसे है उससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। हेलो,
Yes sir.
ठीक है, आगे बढ़ रहा हूं बच्चों। ये हमारी हो गई जेई का टॉपिक पर आपको मैंने समझा लिखा दिया। नेक्स्ट नोट थ्री, आप अब नोट है करके डालना, जैसे इस बच्चे ने लिखा अब आप वैसे ही डालना, वन टू थ्री फोर नहीं करें, पहले कहानी लिख ली फिर नोट कर लिया उसके बारे में जानकारियां। नोट थ्री है फिर, अ, स्टीफन के लिए नोट थ्री है, क्या है नोट है कि nitriles are also reduced by DIBAL H to imines followed by hydrolysis to aldehyde, both do not reduce double bond and triple bond. यहां पे फिर से एक्स्ट्रा जानकारी आप इसमें भी जेई डाल सकते हो। क्या, जैसे कि हम एसिड क्लोराइड से अल्डिहाइड बना रहे थे डाइबल एच से, वैसे आप नाइट्राइल से भी अल्डिहाइड बना सकते हो। कैसे सर? नाइट्राइल से भी जब डाइबल एच का काम करोगे तो डाइबल एच भी पार्शियल रिडक्शन करेगा और आइमीन बनाएगा, और आइमीन से आप हाइड्रोलिसिस करके काम कर दोगे। मतलब यहां पे भी आपको ये करना पड़ेगा कि रोमन नंबर वन डाइबल एच और रोमन नंबर टू पानी। हेलो हेलो,
Yes sir.
अच्छा, बोथ मतलब दोनों, दोनों तरीके, यानी कि स्टीफन रिडक्शन भी और डाइबल एच भी, दोनों मल्टीपल बॉन्ड से छेड़छाड़ नहीं करते हैं। रोजेनमंड करता था। हेलो,
Yes sir.
ये बेटा एक्सपेरिमेंटल फैक्ट है, जेई की बात है, याद होना चाहिए। अच्छा, एग्जाम्पल के रूप में इसको समझा भी रहा हूं क्या कि ये ट्रिपल बॉन्डेड है, ये डबल बॉन्डेड है और ये ट्रिपल बॉन्डेड एन है। डाइबल एच रिडक्शन करेगा, हाइड्रोजन देगा, लेकिन मल्टीपल बॉन्ड को छेड़ेगा नहीं। पाई को ट्रिपल को ट्रिपल रहने दिया, डबल को डबल रहने दिया, सिर्फ ट्रिपल बॉन्डेड एन को डबल बॉन्डेड ओ एच में बदल दिया। हेलो,
Yes sir.
एक और जानकारी है नोट थ्री में, पैराग्राफ चेंज करके कह रहा है सिमिलरली, यानी कि इसी तरीके से esters are partially reduced to aldehyde by DIBAL H. मतलब डाइबल एच का एक और काम बता रहा है, कह रहा है डाइबल एच से जैसे आपने एसिड क्लोराइड को नाइट्राइल को रिड्यूस कर लिया, वैसे ही एसिड का एक और डेरिवेटिव होता है ester, C double bond O, यहां पे सी एल होता वो भी अल्डिहाइड बन जाता, यहां पे, अ, ओ आर है यानी कि एस्टर है, ये भी DIBAL H followed by hydrolysis के बाद हटेगा और यहां पे एच आ जाएगा। हेलो, मतलब इसका भी रिडक्शन हो जाएगा। हेलो,
Yes sir.
डाइबल एच तो हाइड्रोजन ही दे रहा है, तो इधर एक एच इधर एक एच, तो ये बन जाएगा इथेनॉल और ये बन जाएगा अल्डिहाइड। बात समझ में आ रही है बच्चों? हेलो
हाँ सर। Yes sir.
हेलो,
Yes sir.
आगे बढ़े।
Yes sir.
ठीक है, नोट थ्री भी जेई है बच्चों, पर मैंने आपको बता दिया।
हाँ सर।
नेक्स्ट, अब तीसरा, तीसरा को हमको क्या लिखना चाहिए बच्चों? बड़ा सी ना, इतना तो आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा। हेलो, बोलना पड़ेगा भैया,
सर वन टू ही डाला था।
मतलब अच्छा वन टू डाला था, अच्छा कैपिटल ए तो वो था ना, केवल अल्डिहाइड बनाने का तरीका, ओके
हाँ sir.
प्रिपरेशन ऑफ aldehyde
हम्म ठीक है बेटा, सही है, सही है। बड़ा तीन, तो केवल अल्डिहाइड्स, अब थोड़ा सा रिवाइज करा दो मुझे बोर्ड लेवल पे, केवल अल्डिहाइड बनाने के कितने तरीके जानते हो फिलहाल अब तक? दो,
रोजनमंड और स्टेफन।
रोजनमंड और स्टीफन। रोजनमंड में रिएक्टेंट कौन?
Poise
Acid chloride.
Acid chloride. Hello,
yes sir.
Stephen में रिएक्टेंट कौन? Nitriles
Alkyl cyanide.
Nitrile.
बेटा, नाइट्राइल्स, ये सब याद, ऐसे याद रखना बच्चों। फिर से रोजेनमंड में रिएक्टेंट कौन, कोरस में बोलो,
Acid chloride.
Acid chloride.
ठीक है। स्टीफन में रिएक्टेंट कौन, कोरस में बोलो,
Nitrile.
Nitriles.
ठीक है जी सर, जी सर।
Sir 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 ये दूसरा मेघज कौन है?
दूसरा कौन कौन है?
मेघ मेघज दो है सर।
मेघज दो, ए दूसरा मेघज गर्ग, दो तो का है नरे मेघज, एक तो तू है दूसरा,
सर दूसरा कौन है नहीं पता मेरे को।
अच्छा ऐसा है क्या? रुक जा भाई, दूसरा वाला भैया, दूसरा वाले को हटा दिया मैंने। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़े,
हाँ सर।
चलो बेटा नेक्स्ट।
Yes sir.
आ, फिर से कहानी क्या थी? कहानी ये थी कि सर, आ, क्या कहानी थी? हाँ, आ, पहला तरीका क्या है,
Rosenmund reduction.
रोजनमंड
दूसरा तरीका क्या है, स्टीफन रिडक्शन। पहले का रिएक्टेंट कौन है,
एसिड क्लोराइड.
दूसरे का रिएक्टेंट कौन है,
Nitrile.
Nitrile.
पहले का रिएजेंट कौन है?
Sir Lindlar's catalyst
नहीं, H two, H two, H two. पहले का रिएजेंट कौन है? हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन हो रही है भाई,
yes sir H two.
H two किसके प्रेजेंस में हो रही है?
H two.
Lindlar's catalyst. Hello,
हाँ sir.
Yes sir.
अच्छा नेक्स्ट, तो एसिड क्लोराइड से आपका काम बन जाएगा, आपको अल्डिहाइड मिल जाएगा। दूसरा, रो-, स्टीफन में रिएजेंट कौन है?
S N C L two plus H C.
हाँ हाँ, क्योंकि वही ना पार्शियल हाइड्रोजन देगा।
Cl2 plus HCl.
चलो बन जाएगा अल्डिहाइड? नहीं सर, क्या करना पड़ेगा? Followed by acid hydrolysis. Hello,
Yes sir.
यहां पे Roman number one, Roman number two के बाद ही प्रोडक्ट लिख सकते हो आप। हेलो,
हाँ sir.
ठीक है बेटा, बोर्ड तक इतनी भी बात याद रहे ना तो ठीक है, क्योंकि बातें एक्स्ट्रा हो गई थी इसलिए मैंने टाइम लेके अलग से इतनी बात फिर से की आपको। हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
क्योंकि मुझे एक्स्ट्रा बताने में दिक्कत केवल ये होती है बेटा, बच्चे को बोर्ड की बात भी याद नहीं रहती है, इसलिए मैं फिर से गाना गा दिया हूं, मैं आगे बढ़ रहा हूं। मैं इसलिए अभी गाना गाने में ज्यादा यकीन रख रहा हूं बनस्पत लिखने के। चलो, तो लिखने का मैं आपको पीडीएफ पहले शेयर कर चुका हूं, ये रिकॉर्डिंग फिर देख लेना और फिर पॉज पॉज करके लिखते जाना, ठीक है? यही ना फर्क होगा, उतनी देर के लिए मैं चुप ही रहता हूं ना जब आप लिखते हो। हेलो,
Yes sir.
ठीक है, आगे बढ़ रहा हूं मैं। नेक्स्ट पॉइंट क्रमांक तीन बेटा, तीसरा पॉइंट है सिर्फ अल्डिहाइड बनाने का तरीका हाइड्रोकार्बन से। सर अब हाइड्रोकार्बन से भी और तरीके होंगे, हाँ पहले देखो, इंग्लिश पढ़ रहा हूं मैं। Aromatic aldehydes and its derivative are prepared from aromatic hydrocarbons by the following methods. मतलब यहाँ पे प्राइमरीली हम कौन से हाइड्रोकार्बन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं? कार्बन और हाइड्रोजन तो हैं, लेकिन एरोमेटिक यानी कि बेंजीन कंटेनिंग कंपाउंड्स से हम काम चलाएंगे। हेलो,
Yes sir.
चलो सर ये कैसे चला सकते हैं बेटा? कुछ तरीके हैं, आइए देखें। पहला, तो पहले में बेटा फिर रोमन नंबर वन लिखना पड़ेगा आपको, है ना, तो ये रोमन नंबर वन हो जाएगा। क्या है सर? देखो, बाय ऑक्सीडेशन ऑफ, ये सब बोर्ड के हिसाब से जरूरी है, है ना, यहाँ पे कहीं जेई नहीं बोल रहा हूं मैं। By oxidation of methyl benzene using chromyl chloride, बहुत जरूरी, बहुत जरूरी नाम, बहुत जरूरी रिएक्शन। क्या है, इंग्लिश में कह रहा हूं मैं, क्रोमाइल क्लोराइड जो है वो ऑक्सीडाइज करता है मिथाइल ग्रुप को, किसमें, किससे? To a chromium complex which on hydrolysis gives corresponding benzaldehyde. Sir कुछ नहीं समझ में आया, सामने देखो पहले। यहां मैं ये कह रहा हूं कि तुमको यहां पे बेंजीन से काम नहीं करना बेटा, सब्सटीट्यूटेड बेंजीन से करना है। पहली बात, सब्सटीट्यूटेड बेंजीन मास्टर मतलब अबे बेंजीन में कुछ अल्काइल की चेन लगा दे, तो बेंजीन में मान लो सिंपलेस्ट मैंने एक कार्बन की चेन लगाई बच्चों, ये जनरली कहलाता है टोलुइन। हेलो बोलना पड़ेगा,
Yes sir.
अच्छा, अब बेटा टोलुइन में अगर मैं रिएक्शन कराऊं क्रोमाइल क्लोराइड का मास्टर, ये क्या होता है बेटा?
Yes sir.
फॉर्मूला याद रखो, C R O two C L two, C R O two C L two chromyl chloride है, इससे रिएक्शन होती है। C S two carbon disulphide वो सॉल्वेंट है जिसकी मौजूदगी में रिएक्शन होती है। एक कॉम्प्लेक्स बनता है जो कि ऐसी तैसी कराए बोर्ड के हिसाब से, पर मैंने दिखाया है, आइए आपको बता भी दूं बनाना कैसे। बेटा जो भी दो हाइड्रोजन है किसके, मिथाइलिक कार्बन के, मिथाइलिक ब्रांच की बेंजीन की, मतलब ये जो कार्बन है वो कार्बन के दो हाइड्रोजन दो क्लोरीन को लेके सफाचट हो जाएंगे। हेलो हेलो हेलो, अच्छा मैं एक बार आपको इसकी फोटो समझाने की कोशिश करता हूं, सिर्फ समझा रहा हूं मैं आपको, है ना, BOARDS के हिसाब से आप भूल भी सकते हो इस चीज़ को, पर फिर, फिर भी बनाया है इसलिए समझा रहा हूं।
Yes.
नीचे लिखा होगा बोर्ड के हिसाब से भी, ये सी एच थ्री है ना, इसमें एक एच मैं रहने दे रहा हूं और दो एच में हटा दे रहा हूं, ठीक है। हटा के ये लिंकेज जोड़ किससे रहा हूं बेटा, ऑक्सीजन से। वो ऑक्सीजन किससे जोड़ा है बेटा, क्रोमियम से। वो फर्दर किससे जुड़ा है, वो जुड़ा है बेटा जो एक हाइड्रोजन आया वो एक हाइड्रोजन यहां आ गया OH के रूप में, और इस क्रोमियम के साथ में दो Cl है। हेलो हेलो हेलो, और ऐसे ही एक और क्रोमियम है यहां पे।
हाँ सर।
अच्छा, यहां पे सिर्फ मुझे यह समझाना है आपको, अगर मैं कहता हूं जेई की भी बात कर रहा हूं मैं, मुझे सिर्फ यह समझाना है आपको कि एक कॉम्प्लेक्स बनता है और वो कॉम्प्लेक्स किसके साथ बनता है, ये कार्बन का ऑक्सीजन से, और जो हाइड्रोजन है वो अंदर चला जाता है। देख लो यहां पे मैंने शॉर्ट में किया भी है, आओ दिखाऊं। देखो ये बेंजीन सी एच ब्रैकेट है, क्योंकि दो एच हटे हैं तो दो आएंगे। कौन है दो, ओ के साथ लिंकेज है इसलिए ओ पहले है, फिर सी आर है, और जो एक ओ बचा वो ओ एच बन गया, और दो सी एल टू। हेलो, और ये होल ट्वाइस। हेलो, मतलब सब्सटीट्यूशन हो रहा है। हेलो हेलो, और ये कोई बेटा एंड प्रोडक्ट नहीं है, ये एक इंटरमीडिएट है जिसे हम कह रहे हैं क्रोमियम का कॉम्प्लेक्स।
Yes sir.
इसको हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं कैसी, एसिड की मौजूदगी में, H two O slash H plus मतलब एसिडिक हाइड्रोलिसिस। जब एसिडिक हाइड्रोलिसिस करते हो तो बदल जाता है ये किसमें, बेंजल्डिहाइड में। क्या, कौन बदलता है बेंजल्डिहाइड में? अरे ये जो सी एच था, ये सी एच बस बचता है, ये सगली चीज हट जाती है, डबल बॉन्डेड ओ आ जाता है। हेलो,
हाँ सर।
अब मास्टर ये तो बहुत कठिन लग रहा है। नहीं बेटा, ये देखो, ये आपका बोर्ड का काम और इतने में आपका काम हो जाना है। क्या टोलुइन लिया, Roman number one C R O two C L two in presence of C S two, ऐसी तैसी कराए intermediate, Roman number two H two O slash H plus बना दो benzaldehyde. This is known as Etard reaction, Etard reaction भी कहलाता है। बोर्ड का काम खत्म। हेलो,
हाँ सर।
समझे?
Yes sir.
एक्स्ट्रा डिटेलिंग मैंने ऊपर दे दी, बोर्ड में इतना पता होना चाहिए। हेलो,
Yes sir.
आगे बढ़ जाऊं,
Yes sir.
ठीक है। क्रोमाइल क्लोराइड का रिएक्शन करके जब हम एरोमेटिक अल्डिहाइड ही बनाते हैं, इस रिएक्शन को इटार्ड रिएक्शन भी कहते हैं। ये रिएक्शन भी तब अल्डिहाइड बनता है जब फॉलोड बाय एसिडिक हाइड्रोलिसिस होती है, इंटरमीडिएट अन्यथा बन जाता है which is chromium का कॉम्प्लेक्स। जैसे ऊपर स्टीफन में आइमीन बनता था, वहां भी हाइड्रोलिसिस के बाद अल्डिहाइड मिलता था। हेलो,
हाँ सर।
Yes sir.
ठीक है बेटा, हटा रहा हूं मैं। आ, मैं मीटिंग आईडी बच्चों फिर से भेज रहा हूं, फिर से आओ।
Yes sir.
ठीक है, नहीं नहीं, इटार्ड तो हो गया इनफैक्ट, इटार्ड तो हो गया इनफैक्ट। अब आगे बढ़ते हैं हम, अ, बड़े तीन में ही, मतलब इससे भी केवल अल्डिहाइड बनेगा, लेकिन ये है अल्डिहाइड बनाना हाइड्रोकार्बन की मदद से। पहले हमने हाइड्रोकार्बन बनाया टोलुइन से, सॉरी, पहला जो हमने हाइड्रोकार्बन यूज किया वो था टोलुइन, और टोलुइन से, अ, बनाया हमने इटार्ड रिएक्शन के थ्रू क्रोमाइल क्लोराइड यूज करके। दूसरा तरीका किससे? हाइड्रोकार्बन से। कैसे? एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से। क्या बनाना? केवल अल्डिहाइड। दूसरा तरीका है by oxidation of methyl benzene using chromic oxide. Chromic oxide होता है बच्चों सी आर ओ थ्री, ये भी क्रोमियम का ही कॉम्प्लेक्स, क्रोमियम का ही कंपाउंड है, ये भी एक क्रोमियम का ही इंटरमीडिएट बनाता है और फिर प्रोडक्ट बनाता है। अगेन यहाँ पे भी बोर्ड के हिसाब से हम सिर्फ प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं, पर हम इंटरमीडिएट दिखाएंगे, पर आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। ठीक है, इंग्लिश कहती है कि टोलुइन या सब्सटीट्यूटेड टोलुइन, मतलब टोलुइन में कुछ और सब्सटीट्यूशन भी आ जाए तो दिक्कत नहीं है। टोलुइन और substituted toluene is converted to benzylidene diacetate. अब बेंजाइलिडीन डाई एसिटेट क्या है? वो इंटरमीडिएट का नाम है, आप भूल भी सकते हो, पर मैंने बोला ही, मैं डिटेल भी दे रहा हूं। तो पहले वो कन्वर्ट हो जाता है एक बेंजाइलिडीन डाई एसिटेट में, कैसे? On treatment with chromic oxide in acetic anhydride. The benzylidene diacetate जो इंटरमीडिएट है कैन बी हाइड्रोलाइज्ड, पानी डाल दिया, to corresponding benzaldehyde with aqueous acid. अब आइए, इंग्लिश भारी है, रिएक्शन दिखाऊं, आसान लगेगा आपको।
टोलुइन का रिएक्शन CrO3 से कराया in presence of acetic anhydride. Anhydride की प्रेजेंस मतलब ये भी रिएक्टेंट है, कैटलिस्ट नहीं है। ये लगभग 10 डिग्री सेल्सियस में रिएक्शन होता है बच्चों। अगेन वही कहानी है, क्रोमियम के साथ CH3 के दो हाइड्रोजन हटे और बचे हुए दो फ्री वैलेंसी में ये जुड़ गया, यानी कि C H three C double O. C H three C O whole twice. C H three C O बच्चों कहलाता है एसीटेट, दो हैं इसलिए डाई एसीटेट, तो ये हो गया बेंजाइलिडीन डाई एसीटेट। बेंजाइलिडीन एक जनरल नेम है जो कि तब यूज होता है जब एक ही कार्बन की दो फ्री वैलेंसी होती है और उसमें सेम लोग जुड़ जाते हैं, तो बेंजाइलिडीन बोलते हैं। मतलब जैसे अल्डिहाइड के केस में याद करो, जेम और जेमिनल डाइअल्डिहाइड था और विसिनल, विसिनल मतलब बाजू वाली और जेमिनल मतलब एक ही कार्बन में दो। तो एक्चुअली ये जेमिनल का ही केस है। बेंजीन में जब ऐसा होता है तो उससे जनरली बेंजाइलिडीन कहते हैं। ये बन गया कॉम्प्लेक्स। इसका भी H three O H plus लिख दो या H two O slash H plus लिखो, बात एक है। जैसे ऊपर आपने H two O slash H plus देखा था, उसको जोड़ दो तो एच थ्री ओ प्लस भी लिख सकते हो, बात एक है। क्या हो जाएगा, सब टूटेगा, अल्डिहाइड बन जाएगा। सर इसको सीधा लिख लें तो ज़्यादा आसान नहीं है? हाँ, करना भी बोर्ड के हिसाब से वही है। कैसे करेंगे सर? देखो और करके लिखा हुआ है, ये, ये आपका बोर्ड का काम करा देगा। क्या टोलुइन का रिएक्शन कराया, Roman number one C R O three plus C H three C O whole twice O zero से दस डिग्री सेल्सियस में, followed by H plus slash H two O बन गया। ये आसान है। हेलो,
Yes sir.
इसको इंग्लिश में बोलना आसान है। Toluene reacts with chromic oxide and acetic anhydride at 0 से 10 degree Celsius followed by acidic hydrolysis gives benzaldehyde. Hello,
Yes sir.
अच्छा, अब अगर आपने ऊपर की इंग्लिश देखी हो बेटा, तो एक सवाल मैं लिखवा रहा हूं, आपने इंग्लिश देखी हो तो उस इंग्लिश में लिखा होगा कि बेटा यहां पे अब मान लो मैंने मिथाइल की जगह इथाइल का इस्तेमाल कर दिया, तो जो भी सिंगल कार्बन का ग्रुप था सर ये सी एच थ्री होगा ना, इसके दो हाइड्रोजन जाएंगे, तो सर यहीं पे ना काम होगा सब, तो भाई एक कार्बन वही रहने दो, इसको बदल दो सी एच ओ में।
Yes sir.
हेलो हेलो,
Yes sir.
ये काम आप दोनों से कर सकते हो। अगर आप C R O two C L two in presence of C S two के साथ कर रहे हो तो ये क्या कहलाएगा, इटार्ड रिएक्शन। और अगर इसके साथ कर रहे हो तो क्या कहलाएगा, कुछ नहीं, नाम ही नहीं दिया सर आपने।
Reaction.
हेलो,
हाँ सर।
लेकिन क्या ये सही है? नहीं सर, ये गलत है। क्यों? ये नहीं बनेगा सर। क्यों? क्योंकि दोनों के केस में या तो आप रोमन नंबर ये यूज कर लो या तो आप रोमन नंबर ये यूज कर लो, दोनों यूज करोगे प्रोडक्ट नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि दोनों में सर रोमन नंबर 2 नहीं लिखा है आपने। हेलो, दोनों करने के बाद फॉलोड बाय एसिडिक हाइड्रोलिसिस करोगे मास्टर तो ये मिलेगा, वरना इंटरमीडिएट में रुकना पड़ी तो ही। हेलो
Yes sir.
हेलो बाकी लोगों,
सर एक बार फिर से बताइए दोनों ये वाला क्वेश्चन।
फिर से सुन लो, फिर से सुन लो। सवाल में मैं कह रहा हूँ तुम C R O two C L two slash C S two use करो और C R O three A C two O मतलब एसिटिक अनहाइड्राइड जीरो से दस डिग्री सेल्सियस यूज करो, दोनों यूज करो तो एक्चुअली बेंजाइल ये वाला अल्डिहाइड नहीं बनेगा। क्यों? अरे क्योंकि फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस कहाँ किए, दोनों में इंटरमीडिएट में रुकोगे। हेलो,
हाँ सर।
तो मैं वही कहा कि रोमन नंबर वन ये करो और रोमन नंबर वन ये करो, रोमन नंबर टू करना पड़ेगा दोनों में, वो लिखा नहीं है, मैंने ये कहा गलत है। लेकिन एक सच्चाई बताऊँ, कई बार बेटा बोर्ड लेवल पे ना अगर ऐसे, वैसे तो ऐसे सवाल आएँगे ही नहीं, पर अगर आते हैं ना तो थोड़ा सा एक ऑप्शंस के साथ ना कई बार आपको मतलब ये गर्दन में पकड़ लेना। मेंस में कई बार, एडवांस में ऐसा कभी नहीं होता, मेंस में कई बार बेटा फीलिंग पे भी जाते हैं कई बार, तो थोड़ा सा ऑप्शन देख के एलिमिनेट हो कर सकते हो, मतलब नहीं समझ रहे, ऑप्शन देख के आपको समझ में आ जाएगा वो कि उसने धोखे से हाइड्रोलिसिस कई बार नहीं भी लिखते हैं वो, पर ध्यान रखना चाहिए इतना, ठीक है। खैर आर्काइव्स आप करोगे देख लोगे, बाकी बोर्ड के लिए कोई टेंशन नहीं अपने को। नेक्स्ट, केवल अल्डिहाइड बनाने के तीन तरीके पढ़ चुके हैं। पहला गाना गाओ, पहला
Sir Rosenmund.
Rosenmund
Rosenmund, reactant acid chloride react करता हाइड्रोजन के साथ लिंडलार्स कैटलिस्ट की प्रेजेंस में। दूसरा
Stephen's reaction.
Stephen reaction या रिडक्शन, रिएक्टेंट है नाइट्राइल, रिएक्ट करता है S N C L two plus
S N C L two plus H C L.
H C L के साथ, बनाता है आईमीन, फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस बनता है अल्डिहाइड। तीसरा तरीका हाइड्रोकार्बन से बनाने के फिर दो तरीके, इटाड और क्रोमिक ऑक्साइड, दोनों में फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस कंपलसरी है। हेलो,
Yes.
Yes sir.
चलो भैया, चौथा तरीका है केवल अल्डिहाइड बनाने का। चौथा तरीका है केवल अल्डिहाइड बनाने का by side chain chlorination followed by hydrolysis of toluene. ये बहुत आसान है, ये आपने अल्काइल हैलाइड्स में देखा हुआ है। कैसे सर? टोलुइन लिया, क्लोरीन सनलाइट की मौजूदगी में कैसा काम करता है बच्चों? सर क्लोरीन सनलाइट की मौजूदगी में अलाइलिक सब्स्टिट्यूशन करता है, याद है? नोट करके लिखवाया था अल्काइल हैलाइड में। हेलो,
Yes sir.
Allylic carbon क्या होता है मास्टर? बेंजीन रिंग के या डबल बॉन्डेड कार्बन के बाजू वाला कार्बन अलाइलिक कार्बन होता है।
बाजू वाले कार्बन की हाँ यस।
हेलो,
Yes.
तो दो mole of C L two use करोगे तो दो बार अलाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगा, दो बार अलाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगा तो दो एच हट जाएँगे, दो एच हट के दो सी एल लग जाएँगे। ये भी आपको अल्काइल हैलाइड से पता है कि ये तो सर ये एरोमेटिक हलाइड थोड़ी है, ये तो normal S P three hybridise carbon जुड़ा, तो इसका तो सब्सटीट्यूशन आसानी से हो सकता है। पानी डालोगे बढ़िया एस एन वन अच्छा हो जाएगा क्योंकि बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन बनेगा और अच्छा है। ये दोनों सी एल हटके ओ एच आ जाएँगे। बस ये काम आपको हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में करना पड़ेगा, ये प्रैक्टिकल बात है। जब करोगे तो दो सी एल हटके दो ओ एच लगेंगे, एक कार्बन में दो एच अनस्टेबल, बहुत बार बता चुका हूं, पानी निकल जाएगा और सी एच ओ आ जाएगा। हेलो,
Yes sir.
ये हो गया अल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड। दिक्कत?
No sir.
Next, पांचवां तरीका केवल अल्डिहाइड बनाने का, नेमिंग रिएक्शन है, जरूरी है। एक गटरमैन था, यहां पे भी गटरमैन है, पर यहां ने गटर के आदमी ने एक के साथ टाई अप किया है। ये कहलाता है Gattermann Koch reaction. Naming reaction है, पता होनी चाहिए। शुरू करूं?
Yes sir.
चलो, English ऐसी तैसी कराए, इंग्लिश से मेरे को बहुत मतलब नहीं है क्योंकि इंग्लिश मैंने प्रॉपर बहुत जानकारी के साथ लिखी है।
Yes sir.
मैं आपको देसी बात बता रहा हूं, बोर्ड में आपको इतना चल जाएगा। क्या बेंजीन रिएक्शन करता है कार्बन मोनोऑक्साइड और एचसीएल के साथ? फिर से बोलो, बेंजीन रिएक्शन करता है कार्बन मोनोऑक्साइड और एचसीएल के साथ। बोलो,
Benzene
Benzene reaction करता है कार्बन मोनोऑक्साइड और HCl के साथ।
in presence of anhydrous AlCl3 और CuCl। बोलो,
in presence of anhydrous AlCl
In AlCl3 and CuCl.
Forms benzaldehyde, खत्म।
And form benzaldehyde.
forms benzene.
अब, अब बेटा एक्चुअली मैं पता है यहाँ पे ऐसा समय क्यों ले रहा हूं, बेटा ये भूलता है, आराम से लिखो और बहुत बार रीड करो, एक यही तरीका है चीजें याद रखने का। अच्छा, लेकिन सर ये पता बिल्कुल अब आपको एक्चुअली बोर्ड में इतना काम कर लो तो काम हो जाएगा। आगे की चीज मैं बता जरूर रहा हूं, पर पता है सच्चाई क्या है, आगे की चीज समझ के प्रोडक्ट प्रिडिक्शन आसान हो जाता है। हालांकि बोर्ड में आपको पूछेगा नहीं, पर बोर्ड में रटेगा भी बड़ी कठिनाई से। आइए इससे रिलेटेड थोड़ी सी मैकेनिज्म बताऊं। नीचे दिखा हुआ है, देखो इलेक्ट्रॉन फ्लो दिखा रहा हूं आपको। अगेन ये इलेक्ट्रॉन फ्लो वाली बात जेई है, लेकिन फिर मैं बता रहा हूं, पता है क्यों, बोर्ड की चीज समझना आसान हो जाएगा। ऊपर वरना एकदम पॉइंट ब्लैंक रटे हो, बाकी सब में ठीक था, इसमें तो कुछ भी नहीं रटा, अ, समझ में आया सर। आओ समझे, देखो एल-, बेटा मैकेनिज्म का अर्थ क्या होता है, माइनस प्लस को ढूंढना। आओ देखें, बेंजीन इलेक्ट्रॉन रिच होती है, जानते हो कि नहीं?
Yes sir.
अच्छा, कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होता है सर? कार्बन के आउटर मोस्ट शेल में चार, दो बॉन्ड बनाएगा, ऑक्सीजन का आउटर मोस्ट शेल में छह, दो बनाया, ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट, कार्बन कंप्लीट नहीं हुआ, कोऑर्डिनेट कर लिया। कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनने के बाद कोवेलेंट की तरह होता है, बना भी दो, मतलब तीन डंडे खींच दो, देने वाले को प्लस, लेने वाले को माइनस। कार्बन मोनोऑक्साइड की फोटो में तकलीफ अबे बोलना पड़ेगा,
No sir.
ठीक है। साथ में HCl है। अब HCl और कार्बन मोनोऑक्साइड तो रिएक्टेंट है मास्टर, ये अनहाइड्रस AlCl3 और CuCl क्या कर रहे हैं बेटा? ये लुईस एसिड है। क्या कर रहा है मास्टर लुईस एसिड? बेटा लुईस एसिड इलेक्ट्रॉन लेता है, लेगा तो क्या करेगा सर? लेगा ना तो क्लोरीन को लहटाएगा, क्लोरीन, अ, AlCl3 के पास चला जाएगा, बन जाएगा, ये गलत लिखा हुआ AlCl3 होना चाहिए, ये बन जाएगा AlCl4 minus, नीचे दिख रहा है, और बन जाएगा H plus. हेलो, बहुत शक्ति से, हेलो हेलो,
हाँ सर।
हाँ सर।
ठीक है। अब मास्टर H प्लस बना तो क्या किया? H प्लस बना तो बेटा एक्चुअली कार्बन मोनोऑक्साइड बच्चों न्यूट्रल ऑक्साइड होता है, तो न्यूट्रल ऑक्साइड को अटैक करने के लिए H प्लस का क्रिएशन बहुत ज्यादा फोर्सफुली होना चाहिए, इसलिए अनहाइड्रस Al से, वरना कई लोग कहेंगे सर HCl तो ऐसे भी एसिड देता है, का मतलब बेटा बहुत ज्यादा शक्ति ते-, तेज तर्रार H प्लस चाहिए, खूब वेलोसिटी के साथ एकदम खींच के ठूंसा मारे। हेलो, अच्छा नाउ H प्लस विल टी खींच के ठूंसा मारेगा किसको सर? मूव तो इलेक्ट्रॉन ही करते हैं ना, तो माइनस यहाँ पे कहाँ है? कार्बन में है, देखो मूवमेंट दिख रहा है। हेलो, ये हो गया सी एच, ऑक्सीजन पे आ गया, ड-, ये ट्रिपल बॉन्ड ओ पे प्लस। अब कार्बन को H मिल गया है तो भैया आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की बात पता होगी, charged is more stable than uncharged, sorry uncharged is more stable than charged, charge is more reactive. अब तुम बताओ ऑक्सीजन पॉजिटिव चार्ज रखेगा और कार्बन क्या कहते हैं संतुष्ट हैं, तो हम ही प्लस, हमें इलेक्ट्रोनेगेटिव, हम ही प्लस दिए, चल भाई इधर दे, तो ऑक्सीजन न्यूट्रल हो जाएगा और बेचारा बर्बाद फिर गरीब हो गया, यानी कि सी एच पे आ गया प्लस। हेलो,
यस सर।
कार्बन पे जैसे पॉजिटिविटी दिखेगी इस पे लहटेगा कौन? बेंजीन की रिंग का माइनस। हेलो,
हाँ सर।
मुझे केवल ये बताना था कि CO और HCl कैसे अल्डिहाइड के रूप लिए, ले लिया ना CHO का रूप, और कैसे C पे प्लस है, कैसे बेंजीन इस प्लस को अटैक करेगी और बना लेगी अल्डिहाइड। हेलो,
Yes sir.
हालाँकि वो भी मैंने बड़ा डिटेल में बताया हुआ है, इतनी डिटेलिंग की जरूरत है नहीं बेटा, कि बेंजीन ने इस पे अटैक किया तो बेंजीन का पा-, वो आपने इलेवेंथ में सुना होगा, इसे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। तो बेंजीन पे प्लस आ गया, बेंजीन ने हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन लेके एरोमेटिसिटी रीगेन कर ली। ये देखो यहाँ पे बेंजीन का अटैक दिखा रहा हूँ कि बेंजीन ने अटैक किया, दिख रहा है सबको ये?
Yes sir.
Benzene का, की ये जो पाई क्लाउड था यहाँ वाला, ये इस कार्बन पे पहुँच गया तो यहाँ पे प्लस आ गया। अब देखना इस प्लस की ये एरोमेटिसिटी खत्म हो गई बेंजीन की, इसको रीगेन करेगा ये कैसे, A L C L four minus था वो बेस की तरह बिहेव करेगा, इस हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन देगा, ये हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँच जाएँगे तो ये बन जाएगा सी एच ओ। ये मैंने बहुत ज़्यादा डिटेलिंग दे दी, पर खैर हेलो, आप ये पूरी मैकेनिज्म को स्किप भी कर सकते हो बेटा, सबको बोल रहा हूं, ना लिखना हो तो न लिखना।
Yes sir.
हेलो,
Yes sir.
ठीक है, लेकिन अब रट जाएगा, C O plus H C L H C H O बना सकता है सर, अल्डिहाइड के रूप में दिख जाएगा। हेलो, अब थोड़ा सा वो जो ऊपर की चीज जो रटी हुई थी ना वो आसान लगेगी, वो वाली बात कि भाई एक झापड़ मारा बहुत दर्द हो रहा है, फिर नीचे से खूब जोर से सुई घुसा दी तो अब झापड़ का दर्द महसूस ही नहीं हुआ। हेलो, ये होता है। हेलो,
Yes sir.
हाँ, तो एक्चुअली मैकेनिज्म कई बार कई बच्चों के लिए ऐसा भी बिहेव करती है और मेरे हिसाब से तो थोड़ा बहुत कॉमन सेंस बना देती है, प्रिडिक्शन बना देती है कि क्या बनना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं, नोट वन। नोट वन बच्चों आप बोर्ड के हिसाब से भूल सकते हो, नोट वन is यही क्या है, गेटरमैन कॉच नहीं, गेटरमैन अल्डिहाइड रिएक्शन। ये दूसरे नाम से पेटेंट है क्योंकि इसमें रिएक्टेंट का फर्क है। यहाँ भी बेंजीन है, ऊपर भी बेंजीन था, वहां सीओ था, यहाँ एचसीएन है, वहां एचसीएल है, यहाँ एचसीएल, वहां पे लुईस एसिड था, यहाँ भी लुईस एसिड है, बस फर्क सीओ और एचसीएन में है। हेलो,
Yes sir.
Same कहानी यहाँ पे भी होगी बेटा, क्लोरीन जाएगा हाइड्रोजन पे प्लस आएगा, यहाँ पे लो, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन केवल नाइट्रोजन में है तो नाइट्रोजन उस हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन देगा, नाइट्रोजन जैसे इलेक्ट्रॉन देगा कार्बन के इलेक्ट्रॉन खींचेगा, देखो अल्टीमेटली कार्बन पे प्लस आ गया, मतलब कौन प्लस मिला आपको, C H plus trip double bond N H. Hello hello,
Yes sir.
Benzene का लोन पेयर अब इस कार्बन पे अटैक करेगा। अल्टीमेटली मैं आपको यही दिखाना चाह रहा हूं कि अल्डिहाइड ये रूप ले लेगा किसका, देख लो दिखा भी रहा है अटैक प्रॉपर। बेंजीन के लोन पेयर ने अटैक किया इस कार्बन पे, इस कार्बन से जुड़ गया, देखो ऊपर आपको जुड़ा जुड़ा दिख भी रहा होगा। सी एच लिखना चाहिए, उस बच्चे ने एन लिखा हुआ है, दिख रहा है ना सबको, सी एच लिखना चाहिए, double bonded N H. Hello hello,
हाँ sir.
फिर हाइड्रोजन, हाँ फिर हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन वापस आएंगे, एरोमेटिसिटी रीगेन हो गई, कहां रीगेन हो गई सर, ये नीचे बेटा।
Yes sir.
हेलो,
Yes sir.
अब इसके बाद की स्टोरी है बेटा हाइड्रोलिसिस करना है, इसके बाद की स्टोरी है हाइड्रोलिसिस करना है। हाइड्रोलिसिस कैसे करना है, ऐसे। हेलो, कैसे? रुक जाओ, मैं लगता है इसने बीच में कुछ गड़बड़ किया हुआ है। हम्म, देखो बेटा, इसके बाद मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ यहाँ पे किया क्या है इसने। इसने एक्चुअली बेटा इसके साथ बाद रिएक्शन कराया जो एच सी एल की मौजूदगी थी ना उसी एच सी एल के साथ। पता है क्यों? क्योंकि बेटा नाइट्रोजन पे लोन पेयर है और नाइट्रोजन पे लोन पेयर मतलब वो इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करेगा, मतलब वो बिहेव करेगा एज बेस, और ये एसिड है तो एसिड बेस मिलके एक्चुअली सॉल्ट पे रुकेंगे। बात समझ रहे हो? हेलो हेलो,
Yes sir.
अब नाइट्रोजन के बेस क्या करता है? इलेक्ट्रॉन देता है। नाइट्रोजन के लोन पेयर HCl के H plus को मिले तो ये बन गया NH2। हेलो, और NH2 ने इलेक्ट्रॉन दे दिए तो हो गया NH2 plus. देखो NH2 plus, और ये double bond CN, CH, double bond CH, ये H है यहाँ पे, हालाँकि इसने H ही लिखा हुआ है, डबल बॉन्डेड CH। और ये अगर प्लस है तो साथ में आ जाएगा Cl minus, बन गया सॉल्ट। अब दिख रहा है सॉल्ट। हेलो,
हाँ सर।
तो ये तो कटा भी हुआ है, एक्चुअली आपको बस ये लिखना था, ये हेलो HCl के साथ ये बन जाता है सॉल्ट। हेलो,
हाँ सर।
अब ये सॉल्ट का हाइड्रोलिसिस कर रहे हो, कैसे करोगे? ये बॉन्ड टूटेगा नाइट्रोजन और कार्बन में, भले नाइट्रोजन में पॉजिटिव चार्ज है, तुम खुद बताओ नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज और ज्यादा भूखा होगा, माइनस की डिमांड कौन करेगा, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव की सी? अच्छा नहीं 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 नहीं, H plus O H minus, ठीक है बेटा वही है। क्या यहाँ पे जाएगा H plus, यहाँ पे जाएगा ओ एच माइनस, क्यों? अल्टीमेटली है तो पॉजिटिविटी ना। हेलो, हम्म, नहीं ये बात थोड़ी सी हजम नहीं हो रही यार। अगर हम यहाँ पे थे तो सीधा हाइड्रोलिसिस करा रहा हूँ मैं, बस। अच्छा अ, बच्चों, अ, एक काम मुझे अलग से करना पड़ेगा। अ, यहाँ तक लिख लोगे सब लोग? हेलो,
Yes sir.
अच्छा बाकी लोगों को मैं कह रहा हूँ जो एकदम बोर्ड के लिए काम करना चाह रहे हो, थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है बेटा ये, क्योंकि यहाँ थोड़ा डिटेलिंग है, है ना, लेकिन वो ये पूरा मैकेनिज्म छोड़ भी दीजिएगा यहाँ तक, लेकिन सबको समझ में आता है?
हाँ सर।
चलो इसके बाद बेटा मुझे एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, मैं फिर ही समझा पाऊँगा। इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखाऊं मैं आपको?
देखो इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखना आप, इसके बाद वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइएगा। क्या देखो बेटा, ये बेंजीन रिंग है, आप लोग खुद बताओ नाइट्रोजन के पास पॉजिटिव चार्ज है, क्या वो ये इलेक्ट्रॉन लेके अपना पॉजिटिव चार्ज घटाना नहीं चाहेगा और पॉजिटिव कार्बन को देगा? और आप बताओ पॉजिटिव चार्ज किसमें स्टेबल है बेटा? Positive charge on more electronegative atom is more stable और positive charge on less electronegative atom is more stable? बताएं, बोलो भाई। दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पॉजिटिव चार्ज किसमें स्टेबल है, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है? सर जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, मतलब जो रिलेटिवली इलेक्ट्रोपॉजिटिव है वही ना देना चाहेगा। हेलो हेलो, तो बेटा ये दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है?
हाँ सर।
ये जो ज्यादा स्टेबल है इंटरमीडिएट तो वही आगे जाएगा ना रिएक्शन करने। हेलो,
यस सर।
और अब अगर आप इसका मतलब बस एक फर्क ये था कि ये बनाने के बाद हमको ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने दो साइड एरो बना के ये बनाया और अब इसका हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, तो अब आपके लिए आसान होगा। अब बताओ पानी का OH माइनस कहां जाएगा? यहां। पानी का H plus कहां जाएगा? यहां। हेलो,
हाँ सर।
पानी कब तक घुसता है? जब तक पूरा ना तोड़ दे। तो एक बॉन्ड ये टूटने का OH माइनस और एक इस प्लस को माइनस करने का OH माइनस, तो इसके पास दो OH माइनस चले गए। आइए वो दो OH माइनस आयन देख लें। अब देखना अब आपको कंफर्टेबल लगेगा। ये रहा दो OH माइनस, तो एक कार्बन में दो OH गए, ये बन गया NH4 plus, क्योंकि यहां दो H plus जाएंगे, और ये बन गया आपका अल्डिहाइड। जो पानी निकला वो अमोनिया के साथ लगा हुआ H plus ले जाएगा और अमोनिया गैस बन जाएगी। हालांकि वो बताने की जरूरत नहीं है, ये अल्डिहाइड है। हेलो हेलो,
हाँ सर।
बस बेटा यहां मैं रुक रहा हूं क्योंकि थोड़ा।